नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak और मैं हूँ विशाल शर्मा। भगोड़ा कारोबारी Mehul Choksi का नाम तो आपको याद ही होगा। Mehul Choksi का नाम जब भी आता है तो इसके साथ नीरव मोदी का भी नाम जोड़ा जाता है, क्योंकि दोनों पर सरकारी Bank Punjab National Bank से चौदह हजार करोड़ रुपए से अधिक की धोखाधड़ी का आरोप लगा हुआ है। हालाँकि अब इनकी उल्टी गिनती शुरू हो गई। मार्केट regulator SEBI ने pnb के साथ धोखाधड़ी और इस कांड को करने के बाद देश छोड़कर जाने वाले Mehul Choksi पर कड़ी कार्रवाई की है। जी हां, आप सही सुन रहे हैं, मेहुल पर SEBI का डंडा चला है। अब इस खबर को विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं। असल में SEBI ने Gitanjali Gems लिमिटेड के शेयर के कारोबार से संबंधित धोखाधड़ी के एक मामले में अक्टूबर 2022 में choksi पर 5.35 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया था। इस जुर्माने का भुगतान यानी पेमेंट मेहुल ने अब तक नहीं किया है। इसी वजह से SEBI ने मेहुल के एसेट्स की कुर्की के आदेश दे दिए। अब SEBI ने अटैचमेंट नोटिस में और क्या-क्या बातें कही हैं ये जान लीजिए। SEBI ने अटैचमेंट नोटिस में कहा कि 5.35 करोड़ रुपए के बकाया में 5 करोड़ रुपए का शुरुआती जुर्माना है, वहीं 35 लाख रुपए का ब्याज और 1000 रुपए की वसूली Mehul Choksi से की जाएगी। बकाया रकम की वसूली के लिए SEBI ने सभी बैंकों और डिपॉजिटरी यानी सीडीएसएल और एनएसडीएल के साथ म्यूचुअल फंड को यह भी आदेश दिया कि choksi के खातों से किसी भी तरह का डेबिट नहीं होना चाहिए। SEBI ने हालाँकि इन अकाउंट में क्रेडिट की इजाजत दी है। इसके अलावा SEBI ने बैंकों को यह भी निर्देश दिया है कि वे डिफॉल्टर द्वारा रखे गए लॉकरों सहित सभी खातों को अटैच भी कर दें। अब कौन है Mehul Choksi, ये जान लीजिए। Choksi Gitanjali Gems के चेयरमैन और प्रबंध निर्देशक होने के साथ-साथ प्रमोटर ग्रुप का हिस्सा भी थे। Mehul Choksi एक अन्य भगोड़े कारोबारी नीरव मोदी के मामा हैं। दोनों पर Punjab National Bank में 14,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की धोखाधड़ी करने का आरोप लगा हुआ है। Choksi और नीरव मोदी साल 2018 की शुरुआत में pnb घोटाला सामने आने के बाद भारत से फरार हो गए थे, जहाँ choksi के एंटीगुआ और बरबूडा में होने की बात कही जा रही है, वहीं नीरव मोदी ब्रिटेन की जेल में बंद हैं और उन्होंने भारत की प्रत्यर्पण याचिका को चुनौती भी दी है। बता दें, Mehul Choksi एक इंटरनेशनल हीरा कारोबारी हैं। इनका हीरा का बिजनेस यानी कारोबार इटली, चीन, जापान, हांगकांग, थाईलैंड, अमेरिका जैसे देशों में फैला हुआ है। Mehul Choksi गीतांजलि ग्रुप यानी Gitanjali Gems के मालिक भी हैं। मेहुल ने अपने Gitanjali Gems ब्रांड से 70 से अधिक ब्रांड्स को डेवलप भी कर दिया था। भारत के अलावा दुनिया के कई देशों में इस ब्रांड के स्टोर्स भी मौजूद हैं। बता दें, Mehul Choksi ने अपने भांजे और हीरा कारोबारी नीरव मोदी के साथ मिलकर Punjab National Bank में स्कैम यानी Punjab National Bank को 13,000 करोड़ का चूना लगाया था।
लेटर ऑफ अंडरटेकिंग और स्विफ्ट मैसेजिंग सिस्टम का दुरुपयोग करके दोनों ने pnb स्कैम को अंजाम दिया था। लेकिन अब देश की तमाम जांच एजेंसियां हाथ धोकर इन लोगों के पीछे पड़ गई है ताकि कोई भी व्यक्ति भविष्य में देश को चूना लगाकर भाग न सके। तो इसी तरह बिजनेस जगत से जुड़ी तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए biz Tak.